कानून अंधा होता है, मुझे नहीं पता था इतना अंधा होता है। मैंने सुना था एक पट्टी बंदी होती है, अरे हजारों पट्टी बंदी हुई है। क्या supreme court को नहीं दिख रहा? क्या उसने पूरी डिबेट नहीं देखी? उकसाया किसने? ये लोग कहते हैं nupur sharma का बयान, nupur sharma का बयान। आपको पता भाई साहब बयान क्या होता है? अगर ये देश इस्लामिक कंट्री बन जाएगा तो मैं कहाँ जाऊंगा? मेरा हिंदुस्तान है, मैं कहाँ जाऊंगा? तुम लोग तो चूड़ियां पहन के रहोगे, तुम लोग कभी एक नहीं हो सकते, लेकिन मैं कहाँ जाऊंगा? जब हम अपने धर्म, अपने हिंदुस्तान, अपने देश में रहकर ही हम सेफ नहीं है, हम पत्थर खा रहे हैं, जब हमारे गले काटे जाते हैं, इतना सब कुछ होता है, तब जज कहाँ चले जाते हैं? आज मैं मुसलमानों को गलत नहीं कहूंगा, आज मैं अपने हिंदुओं का गलत कहूंगा। आज जो supreme court की बातें हैं वो हिंदुओं की वजह से हैं। supreme court गलत नहीं है कहीं से कहीं तक। supreme court बेचारा दबा हुआ है और उसे पता है मेजोरिटी और माइनॉरिटी के बारे में। एफआईआर सबसे ज्यादा nupur sharma के खिलाफ हुई है। nupur sharma के खिलाफ जो हमारी शिवलिंग की श्रद्धा बचा रही है, जो हमारे हिंदुत्व को बचा रही है। अरे खंजर आस्ती में छुपा कर, खंजर आस्ती में छुपा कर चोला ईमान का सिलवाने आए थे। अरे गंगा जमुना तहजीब के तहत वो भाईचारा निभाने आए थे।
उदयपुर के बाद जिस तरह से अमरावती में भी हत्या को आज अंजाम दिया गया, गला काटकर हत्या कर दी गई nupur sharma का समर्थन करने पर, क्या कहेंगे?
भाई साहब मैं अब भी कह रहा हूं और मैं सब न्यूज चैनल वालों को कहता रहता हूं, आप लोग गलत छापते हो। आप लोग भाई ये कहते हो कि एक हिंदू की, एक टेलर हिंदू की हत्या है। गलत भाई, ये सभी हिंदू की हत्या का एक ट्रेलर है। और ट्रेलर सच्ची में अभी जब तक एक करोड़ हिंदू, उसे भी मैं ट्रेलर मानूंगा, क्योंकि 110 करोड़ हिंदू हैं। आप बताइए भाई साहब, ये, ये पब्लिक पागल है, ये हिंदू पागल है, ये एक नहीं होते मेरे भाई, एक नहीं होते। सबसे बड़ी बात ये, आपको पता है आज supreme court का जो फैसला है, supreme court का फैसला बस इसीलिए है कि हमारे हिंदू एफआईआर नहीं करवा पाए, हमारे हिंदू एफआईआर नहीं करवा पाए। दिक्कत सारी यहाँ पे है। आज जो supreme court ने nupur sharma को फटकार लगाई है, वो अकेले nupur sharma को नहीं लगवाई, वो हमारी हिंदू की श्रद्धा को, हमारे सनातन धर्म को, जितने जैन वैन लोग हैं, जितने भी लोग हैं, सबको फटकार लगाई है। आज अगर देश नहीं जागा, कटते रहना, मरते रहना। आपको पता है supreme court, इतने बड़े जज, दो जज इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकते हैं? ऑनरेबल supreme court, आपको पता है ये जो माफी मंगवाने की बातें कर रहे हैं, अभी भी हमारे पास टाइम है, क्योंकि किसी भी कोर्ट ने फॉर्मेट तैयार नहीं करा कि माफी किस तरीके से मंगवाई जाएगी। आपको पता है सबसे बड़ी कोर्ट की नाकामी है, सबसे बड़ी प्रशासन की नाकामी है। इतने दंगे होते हैं तब ये सरकार कहाँ चली जाती है, इतने दंगे होते हैं तब ये कोर्ट कहाँ चला जाता है। आप बताइए, आप बताइए। आज इन्होंने कहा सब चीजों के पीछे nupur sharma जिम्मेदार, क्यों जिम्मेदार? जब आप लोगों से कुछ नहीं होता तो आप हट जाइए। हमें ना तो पुलिस की जरूरत है, ना हमें कोर्ट की जरूरत है। जब एक तरफा न्याय होगा, आप हम, हमने तो बचपन से सुनते आ रहे हैं भाई साहब, कानून अंधा होता है। मुझे नहीं पता था इतना अंधा होता है। मैंने सुना था एक पट्टी बंदी होती है, अरे हजारों पट्टी बंदी हुई है। क्या supreme court को नहीं दिख रहा? क्या उसने पूरी डिबेट नहीं देखी? उकसाया किसने? ये लोग कहते हैं nupur sharma का बयान, nupur sharma का बयान। आपको पता भाई साहब बयान क्या होता है? बयान वो होता है जब सोची समझी बात, जब हमारा माइंड संतुलन हो और जब हम कोई बात बोल रहे हो, जैसे मैं हूं, जैसे मैं हूं, जो मैं बात बोल रहा हूं, ये मेरा स्टेटमेंट है। लेकिन nupur sharma को भड़काया गया। आप पूरी डिबेट देखोगे, शिवलिंग के बारे में गलत टिप्पणियां करी शिवलिंग पे, ये वो, क्या हमारी श्रद्धा, श्रद्धा नहीं?
क्या हमारी गलती भाई साहब ये है कि हम सनातन धर्म से हैं? बताओ, क्या हमारी गलती है कि हम हिंदू धर्म से हैं? हम हैं ही चूड़ी के लायक, हम एक नहीं होते। आज जितने भी देश में बवाल हो रहा है, जितना जिम्मेदार मुस्लिम है उतना जिम्मेदार मैं हिंदू को भी मानता हूँ।
कोर्ट तो कह रहा है जितने भी जितनी भी जो घटनाएं हो रही हैं वो कोर्ट उस नूपुर शर्मा जिम्मेदार है।
भाई ये नाकामी है, ये सरकार की नाकामी है। मैं किसी कोर्ट को ये नहीं कहता, मैं किसी कोर्ट को ये नहीं कहता ये कोर्ट बिकी हुई है, ये कोर्ट बुकी हुई है, क्योंकि मैं एक एज ए स्टूडेंट हूँ और एक मैं जनता हूँ और एक मैं नागरिक हूँ। मैं जितनी भी बातें कहूँगा संविधान के दायरे में कहूँगा। मैं तो सभी जज से ये सवाल करना चाहता हूँ, nupur sharma को फटकार लगाई है। अगर कोई इंसान, कोई लड़की, कोई महिला हिंदू धर्म की सच्चाई बताती है, कोई मुस्लिम धर्म की सच्चाई बताती है, ये पिछहत्तर साल में एक पहला, पहला घटना है जो किसी कोर्ट ने किसी महिला को फटकार लगाई है। अरे तुम्हारे में अगर काबिलियत नहीं है दंगे रोकने की, तुम्हारे में अगर काबिलियत नहीं है किसी धर्म को बचाने की, आज भाई साहब मैं, मैं आपके ये जनता को जागरूक करने नहीं आया, बल्कि मैं तो जनता से क्वेश्चन करने आया हूं। अगर ये देश इस्लामिक कंट्री बन जाएगा तो मैं कहाँ जाऊंगा? मेरा हिंदुस्तान है, मैं कहाँ जाऊंगा? तुम लोग तो चूड़ियां पहन के रहोगे, तुम लोग कभी एक नहीं हो सकते, लेकिन मैं कहाँ जाऊंगा? जब हम अपने धर्म, अपने हिंदुस्तान, अपने देश में रहकर ही हम सेफ नहीं हैं, हम पत्थर खा रहे हैं, हम पेट्रोल में बमबारी करवा रहे हैं, जब हमारे ऊपर हावी होता है, जब हमारे गले काटे जाते हैं, इतना सब कुछ होता है, तब जज कहाँ चले जाते हैं? तब जज भाई साहब कहाँ चले जाते हैं?
सवाल ये है कि वो सरतन से जुदा का नारा देते हैं, सरतन से जुदा, सरतन से जुदा, दो का तो सरतन से जुदा कर दिया, अब और कितने का करेंगे?
बस 110 करोड़ हिंदू हैं, 109 करोड़ निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ अट्ठानवे लोगों का और इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा कारण है, बहुत बड़ा। ये लोग हमें ऐसे उकसाते रहेंगे, जितने भी आतंकवादी हैं हमारे भगवान के बारे में, और हम पलट कर टिप्पणियां करेंगे। आपको पता है कुरान की मैं थोड़ी बात-, बातें बताता हूँ, पढ़ के आया हूँ भाई, और अगर किसी को झूठ लग रहा हो मेरे ऊपर केस कर देना, जैसे nupur sharma के ऊपर करा है। कुरान शरीफ की आयत सूबा नंबर, सूरा नंबर 5 की आयत 33 में लिखा है, सूरा तौबा नंबर 5 की आयत 33 में लिखा है कि ए मुसलमान, अगर तुम्हारे नबी के बारे में, अगर तुम्हारे भगवान, तुम्हारे अल्लाह के बारे में अगर कोई भी कुछ बोलता है, कोई भी कुछ भी बोलता है, तो तुम्हें अधिकार है उस धरती पे रह के उसका सर काटने का, उसके हाथ काटने का, उसके पैर काटने का। अरे देश में कानून नाम की भी कोई चीज होती है, वो कानून कहाँ चला जाता है, वो संविधान कहाँ चला जाता है? जब हम पे पत्थरबाजी होती है, जब हम पे पेट्रोलबाजी होती है, वो संविधान कहाँ चला जाता है? आज संविधान की धज्जियां उड़ा रखी हैं इन जैसे लोगों ने। आज मैं मुसलमानों को गलत नहीं कहूंगा, आज मैं अपने हिंदुओं का गलत कहूंगा। आज जो supreme court की बातें हैं वो हिंदुओं की वजह से हैं। और आज मैं एक चीज केस स्टडी करी है भाई मैंने, इस पर बहुत ज्यादा केस स्टडी करी है, इसलिए मैं आज यहाँ पे आपके बोल रहा हूँ। supreme court गलत नहीं है कहीं से कहीं तक। supreme court बेचारा दबा हुआ है और उसे पता है मेजोरिटी और माइनॉरिटी के बारे में। एफआईआर सबसे ज्यादा nupur sharma के खिलाफ हुई है। nupur sharma के खिलाफ जो हमारी शिवलिंग की श्रद्धा बचा रही है, जो हमारे हिंदुत्व को बचा रही है, जो हमारा गला कटने से बचवा रही है, उसके खिलाफ एफआईआर हुई है। और जो हमारा ये, ये आतंकवादी रहमानी जो हमारे शिवलिंग को पुरुष के लिंग से तुलना कर रहा है, बताओ फुव्वारे से तुलना कर रहा है। अरे हमारे 33 करोड़ देवी देवता नहीं होते मेरे भाई, बल्कि 33 करोड़ से ज्यादा देवी देवता इसलिए होते हैं क्योंकि हम हर चीज में भगवान ढूंढते हैं। अगर आप माइक से माइक से बातें कर रहे हो ना, पूछवा रहे हो, ये आपकी रोजी रोटी है, आप इससे प्यार करते हो, आप इससे भगवान मानते हो। हम हर चीज को भगवान मानते हैं, इसलिए हमारे 33 करोड़ से ज्यादा देवी देवता होते हैं। अरे तुम किस किस का मजाक उड़ाओगे, तुम किस किस का मजाक उड़ाओगे? एक दिन ऐसा भी आएगा जब छप्पन इस्लामिक कंट्री हो चुकी है और सत्तावन में अपना देश का नंबर आएगा, याद रखना। और जो टेलर के साथ हुआ है, अरे खंजर आस्ती में छुपा कर, खंजर आस्ती में छुपा कर चोला ईमान का सिलवाने आए थे। अरे गंगा जमुना तहजीब के तहत वो भाईचारा निभाने आए थे। क्या यही तुम्हारा congress party है? राहुल गांधी आज राजनीति कर रहे हैं। अरे तुमने कब उसे श्रद्धांजलि दी? क्या Ashok Gehlot एक बार भी मिलने गए? नहीं मिलने गए। आपको पता है जितने भी देश में उन्नीस सौ सैंतालीस में भी जब आतंकवाद फैला था, उन्नीस सौ सत्तानवे, उन्नीस सौ बासठ और दो हज़ार, दो हज़ार दो, दो हज़ार आठ, जितने भी आतंकवादी हमले हुए सब nupur sharma ने करवाए। पता है क्यों करवाए nupur sharma ने? क्योंकि वो बेचारी हिंदू धर्म से है, गलत पैदा हो गई वो हिंदू धर्म से। उसे पता नहीं था कि हिंदू धर्म में इतने लोग होते हैं, इतने लोग होते हैं, इस धर्म में पैदा हुई है।
सवाल ये है कि जिस तरह से nupur शर्मा का समर्थन करने पे गला काट कर हत्या कर दी जाती है, ऐसी कौन सी मानसिकता है, कौन है इनके लोगों के पीछे जो इस तरह का देश का माहौल ख़राब करने की कोशिश है?
ओ भाई क्या क्वेश्चन कर रहे हो? इनके पीछे कौन लोग हैं? अरे मैं कह रहा हूं इनके पीछे कौन लोग नहीं है, हमारे बेवकूफ हिंदू भी इनके पीछे हैं। जब सी और एनआरसी का मुद्दा आता है तो मुसलमान तो मुसलमान, हिंदू भी कहते हैं अरे भाई, अरे भाई कैसी बातें कर रहे हैं, हमारे तो भाई हैं मुसलमान। अरे ठीक है मुसलमान भाई हैं, लेकिन सी और एनआरसी जब उसे ढंग से पढ़ोगे ना, वह बांग्लादेशी घुसपैठी, वह पाकिस्तानी घुसपैठियों की वजह से आया था। आज तुम्हारे भाई के यही है, आज तुम्हारे भाई के यही है। आज nupur sharma जिम्मेदार नहीं, मुसलमान जिम्मेदार नहीं, आतंकवादी जिम्मेदार नहीं, कोर्ट जिम्मेदार नहीं, प्रशासन जिम्मेदार नहीं। आज जो हत्या हुई है, आज इसके पीछे हिंदू जिम्मेदार है। आज इसके पीछे वो हिंदू जिम्मेदार है, वो वाला जो सी और एनआरसी आने पे विरोध करता है, तीन तलाक आने पे विरोध करता है, जब सेना मारी जाती है तब विरोध करता है। किसान आंदोलन ओपन चैलेंज है, 95% किसानों को फार्मर बिल ही नहीं पता होगा, तब वो विरोध करता है। जब भी सरकारी नीति आती है, जब भी अग्निपथ स्कीम आता है, वो बसें जलाता है, वो ट्रेनें जलाता है। अरे क्या तुम्हारे बाप की ट्रेन है? क्या तुम्हारे बाप बस क्या बाप की है? आज यह देश की बहुत बड़ी नाकामी है। मैं 2021 चल रहा है, 2021 ध्यान से सुनना, मैंने उन्नीस सौ सैंतालीस मेरे बाप, मेरे बाप ने भी नहीं देखा, मेरे दादा ने देखा है। आज मैं उन्नीस सौ सैंतालीस देख रहा हूं। आज देख रहा हूं कि 16% लोग कैसे 80% लोगों पे हावी हो रहे हैं, 16% लोग।